So hey guys, welcome back to another video. आज की इस वीडियो में हम खेलने जा रहे हैं Minecraft Trial. अगर आपको भी Minecraft Trial खेलना सीखना है या माइनक्राफ्ट सीखना है तो आज की इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देख लेना। डेफिनेटली आपको माइनक्राफ्ट और Minecraft Trial खेलना आ जाएगा। सो, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने Minecraft Trial को ओपन किया हुआ है। सबसे पहले आपको क्या करना है, प्ले पर क्लिक करना है, आफ्टर that create new पर क्लिक करना है, इसके बाद क्रिएट न्यू वर्ल्ड पर क्लिक करना है और क्रिएट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इतना प्रोसेस करते हैं तो यहाँ पर जो रिसोर्स पैक्स हैं वो लोडिंग होने लग जाते हैं। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। आपको यहाँ पर टिक लगाना है, प्रोसीड करना है। टिक लगाने से ये होता है कि दोबारा ये आपके सामने पॉपअप कभी नहीं आएगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर वर्ल्ड जनरेट हो रहा है। जब तक वर्ल्ड जनरेट हो रहा है आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सो जैसा कि आप देख सकते हो लोडिंग वगैरह हो रही है और जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर वर्ल्ड भी जनरेट हो चुका है। तो अब हम सर्वाइव करने वाले हैं Minecraft Trial में। देखते हैं हम कितना कुछ कर पाते हैं। सो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा ट्रायल टाइम स्टार्ट हो चुका है। सबसे पहले हमें वुड कलेक्ट करनी है। वुड कलेक्ट करने के बाद क्राफ्टिंग टेबल बनानी है और क्राफ्टिंग टेबल बनाने के बाद हमें काफ़ी सारे टूल्स तैयार करने हैं। सो जैसा कि आपको देख सकते हो यहाँ पर मैं ट्री को कट कर रहा हूँ, तो आपको भी कुछ इस तरह से ट्री कट कर लेने हैं। ट्री कट करने के बाद सामान कैसे बनाना है वो मैं आपको बताऊँगा आगे, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। सो यहाँ पर हमारे पास काफ़ी सारी लकड़ियाँ हो चुकी हैं। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने टेन वुड्स कलेक्ट कर ली है। अब क्या करना है, सिंपली यहाँ पर थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और वुड को यहाँ पर लाकर रख देना है, जिससे कि हमें वुड प्लैंक्स मिल जाएँ। सो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर इन वुड से मैंने वुड प्लैंक्स तैयार कर ली हैं। तो तीन वुड रहने देते हैं, बाकी यहाँ पर ट्वेंटी एट वुड प्लैंक्स हो चुकी हैं। अब वुड प्लैंक्स को आपको कुछ इस तरह से रखना है। ये जो बॉक्सेस हैं चारों बॉक्सेस में आपको वुड प्लैंक्स को रख देना है। जैसे ही आप इतना करेंगे तो क्राफ्टिंग टेबल बन जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर हमारी क्राफ्टिंग टेबल बन चुकी है। अब सिंपली इसको कट करते हैं और क्राफ्टिंग टेबल को हम यहाँ पर रख देते हैं। इसके बाद क्राफ्टिंग टेबल पर क्लिक करते हैं और जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे सामने जो भी टूल्स हम बनाना चाहते हैं वो सभी आ जाते हैं। तो जो जो टूल्स आपको बनाने हैं वो सभी आप यहाँ से बना सकते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक पिकेक्स बनाएंगे। तो पिकेक्स बनाने के लिए हमें सिंपली यहाँ पर वुड प्लैंक्स को यहाँ पर रखना है और इसको ऊपर वाले बॉक्स में वुड प्लैंक्स को रखना है। इससे हमें स्टिक मिल जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एट स्टिक तैयार कर ली हैं। अब क्या करना है, सिंपली इन वुड प्लैंक्स को यहाँ पर रखना है और जो स्टिक्स हैं उनको कुछ इस तरह से रखना है। इसके बाद वुड प्लैंक्स को इन ऊपर वाले तीनों बॉक्सेस में रख देंगे, जिससे हमें पिकेक्स मिल जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हो पिकेक्स मिल चुकी है। अब हमें एक एक्स बनाना है। तो एक्स बनाने के लिए सिंपली ऊपर वाले दो बॉक्सेस में हम वुड प्लैंक्स रखेंगे और बीच वाले दो बॉक्सेस में स्टिक्स रखेंगे और इस वाले बॉक्स में हम वुड प्लैंक्स रख देंगे। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर पिकेक्स बन चुकी है। तो यहाँ पर हमने जो नॉर्मल सामान था वो बना लिया है। जो एक्स वगैरह होती है ये बनाने के बाद वुड्स वगैरह आसानी से कटती हैं। तो क्राफ्टिंग टेबल अभी यहीं पर रखे रहने देते हैं। थोड़ी वुड वगैरह और कलेक्ट करते हैं।
वुड आप बिल्कुल आसानी से कलेक्ट कर सकते हैं, आपको सिंपली ट्री कट करने होते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो एक्स बनाने के बाद यहाँ पर कितनी आसानी से ट्री कट रहे हैं। पहले पहले आपने देखा था कितना टाइम लग रहा था, तो एक्स बनाने का यही फ़ायदा होता है। अभी तो हमने वुडन एक्स बनाई है, इसके बाद हम स्टोन की बनाएंगे। स्टोन की एक्स वगैरह पिक एक्स वगैरह बनाने के बाद हम यहाँ पर आयरन वगैरह भी कलेक्ट करेंगे, उसके बाद आयरन के भी टूल्स तैयार करेंगे। तो अब क्या करते हैं, हम सिंपली तीन शेप को ढूंढते हैं। सबसे पहले तीन शेप को हमें इसलिए ढूंढना है क्योंकि हमें रात होने से पहले कैंप फायर तैयार करना है। कैंप फायर तैयार करना है और एक बेड भी तैयार करना है। बेड तैयार इसलिए करना होता है क्योंकि अगर रात हो जाती है, बेड तैयार हम कर लेते हैं और स्लीप हो जाते हैं तो ज़ॉम्बी वगैरह से बच जाते हैं और हमारा रिस्पॉन पॉइंट जो है वो सेट हो जाता है। अगर रात होने से पहले यहाँ पर मैं तीन शीप को नहीं ढूंढ पाया तो मुझे क्या करना होगा, एक कैब बनानी होगी, कैब में ही रात गुजारनी होगी। हम चलते हैं वहाँ पर, पहले अपनी क्राफ्टिंग टेबल भी उठा लेते हैं। जहाँ पर भी हमें शीप मिलेंगी हम वहीं पर उनको मारने के बाद जो वूल है वो कलेक्ट कर लेंगे। वूल कलेक्ट करने के बाद बेड वगैरह बना लेंगे। तो सामने एक चिकन है, खाने का भी इंतज़ाम कर ही लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो चिकन है, तो इसको हमें सबसे पहले मारना है। तो यहाँ पर हमारे पास खाने का इंतज़ाम हो चुका है, चलिए एक दिन का। अब हमें सिर्फ सोने का इंतज़ाम करना है, जिसके लिए हमें शीप को ढूंढना होगा। तो गाइस काफ़ी ढूंढने के बाद जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर सामने एक शीप है, हमें एक शीप मिल चुकी है। तो जल्दी से इसको किल करते हैं और उसके बाद हमें यहाँ से वूल लेनी होगी। सो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे पास एक वाइट वूल हो चुकी है। ये वाइट वूल हमारे पास आ चुकी है। अभी हमें दो वाइट वूल की और ज़रूरत पड़ने वाली है, यानी हमें अभी दो शीप को और मारना होगा, उसके बाद ही हम यहाँ पर अपना बेड बना पाएंगे। अगर हम बेड नहीं बना पाए तो रात को हमें ज़ॉम्बी वगैरह चैन से नहीं सोने देंगे। सो जैसा कि आप देख सकते हो दो शीप हमारे सामने हैं, तो मुझे लगता है आज हमारा काम आसान हो चुका है। सबसे पहले इसको किल करेंगे, उसके बाद साइड वाली को। तो यहाँ पर हमारे पास दो जो है वूल हो चुकी हैं, अब जल्दी से उसको भी किल करते हैं। हाँ ये रही। सो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे पास तीन वूल हो चुकी हैं। अब हमें क्या करना है, बेड बनाना है। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, एक वूल और कलेक्ट कर ही लेते हैं यार, इस वाली शीप को भी मार देते हैं। अभी हमें स्टोन वगैरह भी कलेक्ट करने हैं क्योंकि हमें कैंप फायर बनाना है, तो उसमें हमें स्टोन की ज़रूरत पड़ेगी। तो जल्दी से पहले एक बेड बनाते हैं, जिसके लिए हमें क्या करना है, क्राफ्टिंग टेबल को रखना होगा यहाँ पर, कहीं पर भी रख दो, आपकी मर्ज़ी है। तो मैं यहाँ पर रख देता हूँ। क्राफ्टिंग टेबल पर क्लिक करते हैं और सिंपली यहाँ पर एक बेड बनाते हैं। सो जैसा कि आप देख सकते हो बेड बनाने के लिए आपको ऊपर वाले तीनों बॉक्सेस में वूल को रखना है और नीचे वाले तीनों बॉक्सेस में आपको क्या करना है, वुड प्लैंक्स को रखना है। सो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा बेड बनकर तैयार हो चुका है। अब हमें कोई टेंशन नहीं है, अपना कैंप आज रात हम यहीं पर लगाएंगे। तो पहले तो क्राफ्टिंग टेबल को यहाँ से तोड़ देते हैं और स्टोन वगैरह कलेक्ट करते हैं।
जिससे कि हम कोयल वगैरह बना पाएँ। कोयल बनाने के बाद हम कैंप फायर तैयार कर पाएँ। तो चलो सबसे पहले स्टोन कलेक्ट करते हैं। तो स्टोन मुझे लगता है इस साइड में मिल जाएंगे। हाँ, इस साइड में तो स्टोन ही स्टोन है, क्योंकि तो इसके लिए हमें पिकेक्स की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर मैंने देखो वुडन पिकेक्स इसीलिए बनाई थी ताकि हमें स्टोन वगैरह कलेक्ट करने में कोई दिक्कत ना हो। अगर हम पिकेक्स नहीं बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, स्टोन वगैरह हम कलेक्ट नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पर मुझे लगभग 10 से 12 स्टोन कलेक्ट करने हैं। तो यहाँ पर मैंने काफ़ी सारे स्टोन कलेक्ट कर लिए हैं। तो एक काम करता हूँ, मैं जल्दी से देखता हूँ कितने स्टोन हैं। हाँ, तो यहाँ पर 12 स्टोन मेरे पास हो चुके हैं। आज रात हम यहीं पर सोने वाले हैं। तो एक काम करते हैं, क्राफ्टिंग टेबल को यहाँ पर रखते हैं और क्राफ्टिंग टेबल को इस जगह रख देते हैं। देखो रात हो चुकी है, थोड़ी ही देर में यहाँ पर ज़ोंबी भी आने वाले होंगे। काम करते हैं, बेड को भी यहीं पर रख देते हैं, जिससे कि ज़ोंबी वगैरह आएँ तो हम तुरंत स्लीप हो जाएं और यहाँ पर हम आउट ना हो। तो एक काम करते हैं, रात ज़्यादा होने वाली है, अब हम यहाँ पर कैंप फायर नहीं बना पाएंगे, टाइम ज़्यादा हो चुका है, तो जल्दी से स्लीप हो जाते हैं। सो, आपको बेड बना लेना है, नहीं तो आपको ज़ोंबी से फ़ाइट करनी पड़ जाएगी और आप बिना टूल्स के फ़ाइट नहीं कर पाएंगे। तो अभी हम टूल्स वगैरह भी तैयार करेंगे जिससे कि हम रात में भी सर्वाइव कर पाएँ, ज़ोंबी से फ़ाइट कर पाएँ। तो जैसा कि आप देख सकते हो कितने सारे ज़ोंबी थे, दिन निकलते ही ये सब जलने लग जाते हैं और मर जाते हैं। अब एक काम करते हैं, यहाँ से हम अपना सामान उठाते हैं और एक अच्छी सी जगह पर कैंप लगाएंगे। तो सबसे पहले क्या करता हूँ, मैं इस क्राफ्टिंग टेबल को यहाँ से तोड़ लेता हूँ। क्राफ्टिंग टेबल को मैंने यहाँ पर तोड़ दिया है, बेड वगैरह को भी तोड़ लेते हैं और इसको उठाना ना भूलें। अगर आप उठाना नहीं भूलेंगे तो आपकी सारी मेहनत बर्बाद हो जाएगी, जितनी भी मेहनत से आपने सब कुछ बनाया था। क्राफ्टिंग टेबल बेड ये रहा, ठीक है। अब चलते हैं हम आगे और एक अच्छी सी जगह ढूंढते हैं जहाँ पर हम अपना कैंप लगा सकें और उसके बाद अपना घर वगैरह भी बना सकें। तो गाइज़ ये जगह मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है कैंप लगाने के लिए, क्योंकि यहाँ पर वाटर भी है, ट्री भी हैं और यहाँ पर हमें कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो मैं सोच रहा हूँ क्यों ना यहीं पर अपना कैंप लगाया जाए। तो सबसे पहले क्या करते हैं, क्राफ्टिंग टेबल को यहाँ पर रखते हैं और अपने बेड को यहाँ पर रखते हैं। बेड और क्राफ्टिंग टेबल को मैंने यहाँ पर रख दिया है। अब मैं एक सिंपली क्या करता हूँ, फर्नेस तैयार करता हूँ। और जो हमने स्टोन कलेक्ट कलेक्ट करे थे वो हमने इसलिए कलेक्ट करे थे जिससे कि हम फर्नेस वगैरह बना पाएँ। सो जैसा कि आप देख सकते हो, फर्नेस बनाने के लिए यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से बॉक्सेज में स्टोन्स को रखना है और आपकी फर्नेस बनकर तैयार हो जाएगी। अब फर्नेस से हम काफ़ी सारे काम कर सकते हैं। तो पहले फर्नेस को यहाँ पर रखते हैं। अब फर्नेस पर क्लिक करते हैं। जो वुड है इसको यहाँ पर रख देते हैं और जो वुड प्लैंक्स है इसको नीचे रख देते हैं। इससे हमें कोल तैयार मिल जाएगा।
सो, जैसे ही ये जो एरो देखो आप चल रही है लाइन यहाँ पर, जैसे ही ये एरो कंप्लीट होता है तो यहाँ पर हमें जो है कोल मिल जाता है। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर एक कोल मिल चुका है। तो आई थिंक कैंप फायर बनाने के लिए मुझे दो कोल की ज़रूरत पड़ेगी, तो जल्दी से इसको कंप्लीट होने देते हैं। और जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे पास दो कोल हो चुका है। तो सिंपली वुड को और वुड प्लैंक्स को यहाँ पर रख देते हैं। अब क्या करता हूँ मैं क्राफ्टिंग टेबल पर सिंपली क्लिक करूँगा। इस पर क्लिक करने के बाद जैसा कि आप देख सकते हो हमारी जो है एक कैंप फायर बनकर तैयार हो चुकी है। तो कैंप फायर बनाने के लिए आपको एक कोल की ज़रूरत पड़ेगी, तीन वुड की ज़रूरत पड़ेगी और तीन स्टिक्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर ये सभी चीज़ें रखनी है। इसके बाद आपकी कैंप फायर तैयार हो जाती है। अब क्या करते हैं, कैंप फायर को कहाँ पर रखें, मैं सोच रहा हूँ कैंप फायर को इस जगह रखा जाए। हाँ, तो कैंप फायर को मैंने यहाँ पर रख दिया है। इससे कि क्या है रहेगा कि हम जैसे कहीं दूर पर भी होंगे, जैसे यहाँ से थोड़ी बहुत दूर हैं, तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमें धुआँ वगैरह में दिख जाएगा, तो हमें पता रहेगा कि हमने अपना कैंप कहाँ पर लगाया था। काफ़ी दूर से हम आसानी से डिटेक्ट कर पाएंगे कि हमारा कैंप किस जगह पर लगा हुआ है। तो आने वाली वीडियो में आप और भी एडवांस चीज़ें सीखोगे जिससे कि आप माइनक्राफ्ट खेलने में प्रो बन जाएंगे। तो अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको आने वाले पार्ट्स की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए फ़िलहाल इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं।